नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये नोटिफिकेशन जारी किया गया 21/7/2023 के डेट में और यहाँ पर ये नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल रहा है Madhya Pradesh metro rail corporation limited के द्वारा। जी हाँ, यदि आप वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे थे और ITI डिग्री diploma आपने कंप्लीट कर रखा है तो आपके लिए आज की जो वीडियो होने वाली है खास होने वाली है। तो चलिए इस नोटिफिकेशन के जरिए आपको पूरी जानकारी देते हैं कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है और अप्लाई करने का डेट क्या रखा गया है। तो नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो सबसे पहले आपको इसके बारे में डेट की जानकारी मिल जाती है, कब से फॉर्म भरा जाएगा और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि क्या रखी गई है। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर ओपनिंग डेट आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आप एप्लीकेशन, तो ये आपका 31/7/2023 से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा और फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट रखा गया है वो 31/8/2023, मतलब कि 31 अगस्त 2023 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो। चलिए अब यहाँ पर नीचे आइए, पोस्ट के बारे में देख लीजिए। तो सबसे पहला जो आपको यहाँ पर पोस्ट कोड देखने को मिल जाता है जो कि एमपीएम के अंतर्गत, और इसमें जो आपका पोस्ट नेम रखा गया सुपरवाइजर का पद है, जिसमें साथियों टोटल यहाँ पर एक पोस्ट में 26 यहाँ पर सीट खाली है और इसमें आपको जो पेमेंट दिया जाएगा 33,000 से यहाँ पर 1 लाख तक पेमेंट यहाँ पर देने की बात कही गई है। और इसमें यदि बात करें क्वालिफिकेशन की तो इसमें बैचलर डिग्री मांगा गया है, या आपके पास डिप्लोमा कंप्लीट है इंजीनियरिंग से, या बीएससी आपने कंप्लीट कर रखा है फिजिक्स केमिस्ट्री या मैथ से, या आपने बीएससी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से, या आपने गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से ये कंप्लीट कर रखा है, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर दूसरा पोस्ट देखिए, दूसरा पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है जो कि ये भी आपका सुपरवाइजर के ही पद पर पोस्ट है, जिसमें साथियों टोटल 7 सीट खाली है। इसमें जो अप्लाई कर पाएंगे ध्यान रखिएगा, उनका जो क्वालिफिकेशन यहाँ पर रखा गया है वो यहाँ पर 3 ईयर इंजीनियरिंग diploma आपका कंप्लीट होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल से या इलेक्ट्रॉनिक से या मैकेनिकल से, ध्यान रखिएगा, तभी आप इस पोस्ट पर अप्लाई कर पाएंगे। तीसरे नंबर पे आप आएंगे तो यहाँ पर आईटीआई छात्रों को देखने को मिल जाता है मेंटेनर के पोस्ट पर, जिसमें टोटल 10 सीट खाली है और इसमें आपको जो दिया जाएगा पेमेंट वो 20,000 से स्टार्ट है और 60,000 तक इसमें आपको पेमेंट दिया जाएगा। और क्वालिफिकेशन जो इसमें रखा गया 10वीं पास रखा गया है और प्लस आपका आईटीआई एनसीवीटी या एससीवीटी से कंप्लीट होना चाहिए। और यदि यहाँ पर ट्रेड की बात करें तो आप जूम करके यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा, यहाँ पर आपको पहला ट्रेड देखने को मिल जाता है इलेक्ट्रीशियन, दूसरा इलेक्ट्रॉनिक्स और तीसरा आपको मैकेनिक, और यहाँ पर आपको फीटर और यहाँ पर आपको रिफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर मैकेनिक फॉर्म ए गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से आपका, मतलब कि ये सभी जो आपको यहाँ पर ट्रेड देखने को मिल रहा है, यदि आप इन ट्रेडों से आईटीआई किया है गवर्नमेंट से तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसी तरह आप यहाँ पर नीचे आइए तो अगला पोस्ट जो इसमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है जो कि सुपरवाइजर यहाँ पर ट्रैक्शन के पद पर है, जिसमें साथियों यहाँ पर टोटल आठ सीट खाली है और इसमें जो अप्लाई कर पाएंगे थ्री ईयर इंजीनियरिंग डिप्लोमा वाले छात्र अप्लाई कर पाएंगे। जो छात्र इलेक्ट्रिकल से या इलेक्ट्रॉनिक से या मैकेनिकल से आईटीआई सॉरी डिप्लोमा कंप्लीट कर चुके हैं वो लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। इसी तरह आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर और भी पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है जिसमें आईटीआई के छात्र अप्लाई कर पाएंगे मेंटेनर ट्रैक्शन के पद पर। और इसमें जो आपका रखा गया क्वालिफिकेशन आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, मैट्रिकुलेशन प्लस आपका टू ईयर ट्रेड का आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए एनसीबीटी से या एससीवीटी से। और ट्रेड की यहाँ पर बात करें तो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड, इलेक्ट्रॉनिक्स है, इसके बाद यहाँ पर मशीनिस्ट फिटर है और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है रिफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग और यहाँ पर मैकेनिक फॉर्म गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज, मतलब कि आपका ये जो सभी जो यहाँ पर ट्रेड रखा गया इसमें गवर्नमेंट से आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और यहाँ पर जो आपको दिया जाएगा पेमेंट बीस हज़ार से स्टार्ट है और साठ हज़ार तक आपको पेमेंट दिया जाएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो और भी आपको जो पोस्ट देखने को मिल जाता है जिसमें डिप्लोमा धारक और आईटीआई के छात्र अप्लाई कर पाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए आईटीआई छात्र ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर मेंटेनर रैंक के अंतर्गत आपको पोस्ट देखने को मिल जाता है जिसमें क्वालिफिकेशन यहाँ पर मैट्रिकुलेशन मतलब कि दसवीं पास प्लस यहाँ पर आईटीआई एनसीबीटी या एससीवीटी से आपका कंप्लीट होना चाहिए। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर आपको सुपरवाइजर का पोस्ट देखने को मिल जाता है जिसमें यहाँ पर थ्री ईयर इंजीनियरिंग डिप्लोमा जो छात्र कंप्लीट कर रखे हैं उनके लिए ये पोस्ट खाली है, जिसमें पेमेंट आपको तैंतीस हज़ार से स्टार्ट किया जाएगा और एक लाख तक इसमें आपको पेमेंट दिया जाएगा। इसी तरह आप यहाँ पर अगला पोस्ट देखें मेंटेनर वर्क्स के अंतर्गत, जिसमें यहाँ पर आईटीआई वाले अप्लाई कर पाएंगे और इसमें जो आईटीआई का क्वालिफिकेशन रखा गया वो फीटर ट्रेड से आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे इस पोस्ट पर। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर डिप्लोमा धारक के लिए और आईटीआई धारक के लिए यहाँ पर और भी सारी वैकेंसी आपको देखने को मिल जाती है जिसमें आप अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको Telegram Group पे दे दूंगा जहां से जाकर सारे लोग डाउनलोड कर पाएंगे। टेलीग्राम का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप साथियों आप यहाँ पर नीचे आ जाइए तो थोड़ा सा इसके बारे में आप अदर भी जानकारी देख लीजिए, जैसे कि एम एज के बारे में कितने उम्र के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो मिनिमम जो एज रखा गया वो 18 साल रखा गया है और ज़्यादा से ज़्यादा आपका 28 साल उम्र होना चाहिए। और ये जो आपका उम्र मिलाया जाएगा वो 1 जुलाई 2023 से उम्र मिलाया जाएगा। यदि आपकी उम्र 1 जुलाई 2023 से 18 से 28 वर्ष हो जाती है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे।
इसी के साथ आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर जो इसमें एज में छूट दी जाती है कैटेगरी वाइज वो भी आपको देखने को मिल जाते हैं। जो छात्र यहाँ पर एस सी एस टी या ओ बी सी के अंतर्गत आते अपने यहाँ पर कैटेगरी वाइज यहाँ पर क्रम वाइज अपना उम्र में छूट भी देख सकते हैं। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो आपको इसके बारे में कुछ और भी जानकारी देखने को मिल जाती है, जैसे कि इसमें सिलेक्शन के बारे में कि आपका सिलेक्शन कैसे होने वाला है। तो ध्यान रखिएगा इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा साथियों वो सीबीटी एग्जाम कराया जाएगा और जब सीबीटी एग्जाम कराया जाएगा उसमें यदि आप पास हो जाते हैं तो आपका इसमें आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो इस तरह आपका जो होगा इसमें साथियों जो है इसका रखा गया प्रोसेस। अब साथियों आप नीचे आ जाएंगे स्क्रॉल करते हुए तो आपको और भी इसमें के बारे में जानकारी देखने को मिल जाती है, जैसे कि फॉर्म भरने की पूरी जानकारी, फॉर्म कैसे अप्लाई करना है और फॉर्म भरते समय क्या क्या आपको ध्यान रखना है, ये सभी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। तो आप यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा। अब यहाँ पर बात करें फीस पेमेंट की तो देखिए जो छात्र फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, चाहे वो आ, किसी भी पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं, जनरल और ओबीसी के अंतर्गत आते हैं, तो उनको यहाँ पर पाँच सौ नब्बे रुपये यहाँ पर जीएसटी के साथ पेमेंट करना पड़ेगा फीस। और जो छात्र एससी एसटी के अंतर्गत आते हैं उनको यहाँ पर दो सौ पंचानवे रुपये यहाँ पर देना पड़ेगा। और ये जो आपका रखा गया केवल एमपी के लिए रखा गया है दो सौ पंचानवे के लिए, और अदर के अंतर्गत आप आते हैं तो पाँच सौ नब्बे रुपये इसमें आपका लगेगा, तो ध्यान रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर कुछ यहाँ पर जनरल इंट्रोडक्शन भी दे रखा है, जिसको आप पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर वही दिया गया कि कितना आपका समय इसमें दिया जाएगा, तो इसमें आपका सीबीटी एग्जाम होगा, दो घंटे का समय इसमें दिया जाएगा। एक सौ बीस क्वेश्चन इसमें आपको रहेंगे, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जिस क्वालिफिकेशन पे आप फॉर्म को अप्लाई करें उस क्वालिफिकेशन से आपका क्वेश्चन दिया जाएगा, अदर क्वेश्चन आपके नहीं रहेंगे। तो आप बिल्कुल तैयारी में जुट जाइएगा यदि आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो। तो ये आपकी कुछ इस तरह की वैकेंसी निकल के आ रही है आज की डेट में।